Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपके साथ green olympiad के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाला हूं। इस वीडियो को आप यूटिलाइज कर सकते हो green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। जैसे ये स्क्रीन पर आपके लिए क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है when a seed is planted the embryo और baby plants start to grow with the right combination of soil, water and sunlight. What is this process known as? इस क्वेश्चन में आपसे सीड के प्लांटेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, जिसके अंदर आपसे ये पूछा जा रहा है जब एक बेबी प्लांट ग्रो करना स्टार्ट करता है और उसके पास एक अच्छा कॉम्बिनेशन हो सोइल का, वाटर का और सनलाइट का, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं। इस प्रोसेस की जिसकी डेफिनेशन आपको यहाँ दे रखी है, इस प्रोसेस के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में बोला जा रहा है इस प्रोसेस को ग्राफ्टिंग बोला जाता है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इस प्रोसेस को जर्मिनेशन बोला जाता है। ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि फर्टिलाइजेशन इस प्रोसेस को हम बोलते हैं। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे पॉलिनेशन बोलते हैं। तो यह चार ऑप्शन हैं आपके पास, इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यह ऑप्शन बी जो आपको दे रखा है यानी जर्मिनेशन, इसका करेक्ट आंसर है। यानी कि जब भी आपके पास कोई सीड होता है, यानी कि जब वो स्टार्ट करता है अपना ग्रो करना और उसे राइट कॉम्बिनेशन ऑफ सॉइल यानी मिट्टी, पानी और सनलाइट प्रॉपर तरीके से मिल पाता है, तो इस प्रोसेस को हम जर्मिनेशन बोल देते हैं। तो इस तरीके से करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि fats provide energy to the body, however the energy that is provided is almost twice as much in comparison to the carbohydrate. पहले आपको ये बताया गया कि जो फैट होता है ये हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है और साथ के साथ इसका कंपैरिजन कार्बोहाइड्रेट के साथ भी किया गया कि कार्बोहाइड्रेट जो है ये भी एनर्जी प्रोवाइड करता है, लेकिन अगर हम कार्बोहाइड्रेट और फैट को कंपैरिजन करें तो जो फैट है कार्बोहाइड्रेट के कंपैरिजन में ट्वाइस यानी कि दो गुना ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है। फर्दर आपको बोला जा रहा है कि hence it is important to consume small quantity of this food group. What are the main dietary source of fats from the below mention source. अब इस क्वेश्चन में आपसे ये फर्दर बताया गया कि इसलिए हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि हम लोग कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ जो फैट से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं इसे हम प्रॉपरली कंज्यूम करें और इसकी क्वांटिटी स्मॉल होनी चाहिए, यानी कि ज़्यादा क्वांटिटी में हमें इसे कंज्यूम नहीं करना चाहिए, बल्कि एक बैलेंस तरीके से हमें कंज्यूम करना चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपको दी गई। फर्दर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि इसके जो मेन सोर्स होते हैं फैट के, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और यहाँ आपके पास चार ऑप्शन दे दिए गए। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि रेड मीट्स, यानी कि रेड मीट में सबसे ज़्यादा फैट होता है, ये अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ए आपको बताया जा रहा है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि फिश एंड सोयाबीन जो होते हैं इसके अंदर फैट कंटेन करता है। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि घी एंड बटर, इसके अंदर सबसे ज़्यादा फैट देखने को हमें मिल जाता है। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है पीस एंड स्पिनच, यानी कि पालक और मटर जो होते हैं इसके अंदर हमें फैट की क्वांटिटी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो जैसे ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए, इन चारों ऑप्शन में जो कॉम्बिनेशन आपको डाइट से रिलेटेड जो दी गई, इसके से आपको चूज करना है कि करेक्ट आंसर क्या है, यानी कि फैट किसमें ज़्यादा होता है, मेन सोर्स क्या है फैट का, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ जो ऑप्शन सी आपको दे रखा है, यानी घी एंड बटर, यानी कि जितने भी ऑप्शंस दे रखे हैं इसमें से बेस्ट आंसर जो होगा वो हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि घी एंड बटर में सबसे ज़्यादा आप कह सकते हो फैट कंटेन करता है, यानी कि जब भी हमें बॉडी में फैट की जरूरत होगी तो हम घी और बटर कंज्यूम कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि इसकी जो क्वांटिटी होनी चाहिए बैलेंस होनी चाहिए, नहीं तो फिर ये हार्मफुल भी हो सकती है। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है pick the most balance meal plate from the below listed options. अब देखो यहाँ पे ना आपके पास चार ऑप्शंस दे दिए गए, इन चारों ऑप्शंस में आपको डिफरेंट डिफरेंट मील के बैलेंस दे रखा है कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्स में अगर हमें फूड आइटम रख दिया जाए तो आपसे पूछा जा रहा है सबसे बैलेंस डाइट कौन सी है, ये आपको चूज करने के लिए बोला जा रहा है। ऑप्शन ए में आपको बताया जा रहा है कि पोल्ट्री, मीट एंड पल्सेस, ये एक बेस्ट कॉम्बिनेशन है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि फ्रूट्स, स्टार्च एंड फैट्स, ये एक बेस्ट कॉम्बिनेशन है, यानी कि एक तरह से कह सकते हो ये बैलेंस डाइट है। ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि green, pulses and processed food, ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन आपको दिया जा रहा है। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि whole grain, vegetable and sea food, ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो डिफरेंट डिफरेंट जो कॉम्बिनेशन दे रखे हैं आपको, ठीक है, इन चारों में से जो बेस्ट कॉम्बिनेशन है एक बैलेंस मील के लिए हमें चूज करना है। तो देखिए ये जो चार ऑप्शंस दे रखे हैं इसके अंदर से सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन जो है वो ऑप्शन डी है, यानी कि आप ये कह सकते हो इसके अंदर जो होल ग्रेन्स भी हैं, वेजिटेबल भी है और एक तरह से सी फूड भी है, तो इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन बन रहा है सबसे बेस्ट हो रहा है, यानी कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी तरह से हमें एक डाइट मिल पा रही है। वैसे अगर प्रोसेस फूड जो आपको दे रखा है ये कभी भी बैलेंस डाइट का पार्ट नहीं हो सकती है, जिसे हम वैसे ही कट कर देंगे। और लार्ज क्वांटिटी में अगर आप फैट खाओगे तो ये भी नुकसान करता है, ठीक है। और इसके अंदर जैसे फर्स्ट ऑप्शन है इसमें ग्रीन वगैरह के बारे में कोई ऑप्शन दिया नहीं गया था, यानी कि ना तो आपको कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड कोई चीज़ें यहाँ मेंशन की गई थी, इस वजह से भी ये आंसर गलत हो गया। तो यहाँ पे हम करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है food is essential for our body to develop, replace and repair itself, यानी कि हमारी बॉडी को अच्छे से डेवलप करने के लिए, इसमें जो भी पार्ट खराब हो जाते हैं उसे रिप्लेस करने के लिए और रिपेयर करने के लिए हमें फूड की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए ये कह सकते हो ये हमारी बॉडी के लिए असेंशियल है। अब क्वेश्चन ये आपसे पूछा जा रहा है कि substance that provide nourishment are essential for the maintenance of life and for growth, these are called. अब देखिए यहाँ पे जो डेफिनेशन आपको दे रखी है कि वो कौन-कौन से सब्सटेंस हैं जो कि हमारी बॉडी की या हमारी लाइफ की ग्रोथ के लिए असेंशियल है, जो यहाँ डेफिनेशन जिसकी दी जा रही है उसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे ये चार ऑप्शंस दे दिए गए, फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि न्यूट्रिएंट्स की ये डेफिनेशन आपको यहाँ दी जा रही है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि कार्बोहाइड्रेट्स की ये डेफिनेशन दी जा रही है। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है ये प्रोटीन की डेफिनेशन दी जा रही है। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि ये विटामिन की डेफिनेशन दी जा रही है। यानी कि लाइफ को रन करने के लिए, उसे अच्छे से मेंटेन करने के लिए और ग्रोथ करने के लिए हमें न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है। तो आप ये कह सकते हो कि इस क्वेश्चन के अंदर जो फर्स्ट ऑप्शन आपको दे रखा है न्यूट्रिएंट्स, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप ऑप्शन ए को चूज कर सकते हो अपने करेक्ट आंसर के लिए। From the below mention option pick the substance that should not be added to a vermicompost pit as it cause the growth of disease causing bacteria that will hinder the composing process. अब इस क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि जब भी हम वर्मी कंपोस्ट तैयार करते हैं तो उसमें कौन सी ऐसी चीज़ें जिसे हमें इंक्लूड नहीं करनी चाहिए, जिसे हमें इंक्लूड नहीं करनी चाहिए, उस सब्सटेंस को आपको पिक करने के लिए अपने आंसर में बोला जा रहा है। अगर हम इसे पिक नहीं करेंगे, अगर हम इसे मिक्स कर देंगे इस कंपोस्ट के अंदर, तो ये हो सकता है कि जो भी हमारा पिट कंपोस्ट है ये खराब हो जाएगा। तो ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर आपसे पूछा जा रहा है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि इस ये जो वर्मी कंपोस्ट पिट है इसके अंदर कोकोनट सेल को हमें इंक्लूड नहीं करना चाहिए। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि लेफ्ट ओवर पिकल्स यानी जो अचार जो बचे खुचे होते हैं इसे इसके अंदर हमें नहीं डालना चाहिए। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि ड्राई लीव्स जो है इसे हमें नहीं डालना चाहिए। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि पाइनएप्पल वेस्ट जो होता है इसे हमें इसके अंदर इंक्लूड नहीं करना चाहिए। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए, इसमें से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको पिक करना है। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जहां ये ऑप्शन बी आपको दे रखा है यानी लेफ्ट ओवर जो पिकल्स होता है इसे हमें वर्मी कंपोस्ट पिट के अंदर नहीं डालना चाहिए। यानी कि जब भी हम खाद वगैरह बनाते हैं तो इसे हमें इंक्लूड नहीं करना चाहिए, बल्कि कोकोनट सेल को आप यूज कर सकते हो, ड्राई लीव्स को तो कर ही सकते हैं वही, और इसके अलावा पाइनएप्पल यानी फ्रूट्स के जो वेस्ट वगैरह होते हैं इसे भी हम यूज कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। तो जैसे इस क्वेश्चन में पूछा गया शुड नॉट बी एडेड, जिसे ऐड नहीं किया जा सकता है वो हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही करें। green olympiad से रिलेटेड मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखा है, उस प्लेलिस्ट में जाके आप प्रीवियस सारी वीडियोस देख सकते हो, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। इस चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल जो कि मेरे नाम से है mrkrishnashah, इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। साथ के साथ जो मेरा मेन चैनल है friendspreparation, इसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि जब भी मैं वहां वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास रिसीव हो सके। ठीक है, thanks for watching, bye bye.